सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit पे, आपके आपके चयन बैच में। सभी बच्चे जल्दी से एक बार क्लास से जुड़ेंगे। रियल स्माइल बेटा कैसे लाल मुंह भेज रहे हो। सगुन राणा है, मोंटी पवार हैं, खुशबू सोनकर हैं, बहुत अच्छे। जल्दी से एक बार सभी प्यारे साथी क्लास से जुड़ेंगे। अभिषेक कुमार हैं, अनश हैं, सगुन राणा हैं, गुड आफ्टरनून भाई, गुड आफ्टरनून। जल्दी से आ जाओ सभी बच्चे, फिर स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पीकू हैं, प्रीति बहुत अच्छे, श्वेता कुमारी हैं। तो आज की क्लास में मैं आपको अर्थक्वेक के बारे में बताने वाला हूं, ठीक है ना। अर्थक्वेक आप सभी जानते हैं, भूकंप आपने देखा होगा 2001 में गुजरात के भुज में बहुत तगड़ा वाला भूकंप आया था। तो भूकंप आखिर होता क्या है, भूकंप के क्या कारण हो सकते हैं, और भूकंप और मतलब क्या-क्या नुकसान तो पहुंचाता ही है, आपको पता है। कई बार क्या होता है, पंखा हिलने लगता है, हम लेटे लेटे हैं, ओ हो भूकंप आ गया, नीचे घर से बाहर चलो, ठीक है ना। तो कई बार बहुत ज़्यादा नुकसान, लॉस भी उठाना पड़ता है। तो ये एक प्राकृतिक आपदा है, नेचुरल डिजास्टर है, प्रकृति की देन है भूकंप, यानी कि हमारे द्वारा थोड़ी ना लाया जाता है। कई बार मानव भी भूकंप ले आता है, ठीक है ना भाई। भौकाल मचा देंगे, भूकंप ले आएंगे। तो अलग-अलग तरीके हैं भूकंप के, वो सारी चीज़ें मैं आपको डिस्कस करूंगा। चलो भाई, सूरज सरोज मावी शर, बहुत बढ़िया। चलो आ जाओ सभी बच्चे। सबसे पहले बात करें हम भूकंप क्या है। तो भूकंप क्या है बच्चे, पृथ्वी की जो सबसे आउटर लेयर होती है ना, बाहर वाली परत, ये पृथ्वी है हमारी, पृथ्वी के अंदर तीन आपकी लेयर हैं, ठीक है ना। एक तो होती है कोर, मेंटल और क्रस्ट। जो बाहर वाली परत है, हम कहाँ रहते हैं बेटा, हम रहते हैं पृथ्वी की सबसे बाहरी परत पर, यानी कि हम रहते हैं क्रस्ट पर, क्रस्ट पर, ठीक है ना भाई। हम कहाँ रहते हैं बच्चे, क्रस्ट पर रहते हैं। क्रस्ट को भूपरपटी भी कहते हैं हिंदी में। तो हमें जो कंपन यानी कि जो वाइब्रेशन महसूस होते हैं पृथ्वी के क्रस्ट पर, वाइब्रेशन झटके ही तो होते हैं, ठीक है ना भाई। तो पृथ्वी की क्रस्ट पर, भूपरपटी पर महसूस होने वाले कंपनों को ही भूकंप कहा जाता है। तो भूकंप आप कैसे कहोगे, अर्थक्वेक आप कैसे कहोगे? अर्थक्वेक की डेफिनेशन क्या बनती है बच्चे, पृथ्वी के क्रस्ट पर, पृथ्वी के, पृथ्वी के क्रस्ट पर, पृथ्वी के क्रस्ट पर महसूस होने वाले, महसूस होने वाले, महसूस होने वाले कंपनों को, कंपनों को, कंपनों को भूकंप कहते हैं, भूकंप कहते हैं, अर्थक्वेक कहते हैं। हमें अर्थ के क्रस्ट पर जो झटके महसूस होते हैं, वाइब्रेशन महसूस होते हैं, कंपन महसूस होते हैं, उसे ही क्या कहा जाता है बच्चे, अर्थक्वेक कहा जाता है। बात क्लियर है सभी बच्चों की?
ओ भैया प्रीति फोगाट ये क्या कह रहे हैं, अरे क्रस्ट नहीं क्रस्ट होता है। ओ भैया तुम यार यहाँ भी यानी कि भूकंप में भी ना क्रस्ट दिखाई दे रही है। बेटा जब भूकंप आता है तो ना रहती है क्रस्ट और ना रहता है ट्रस्ट, ठीक है ना। क्रस्ट से ट्रस्ट हट जाता है, अगर बगल में क्रस्ट हो भी तो फिर आप निकल जाओगे चुपचाप बाहर, क्योंकि होती रहेगी ठीक अपने आप क्रस्ट, ठीक है ना। पहले बात करते हैं अर्थक्वेक की। देखो भाई अर्थक्वेक आने के कारण क्या है, ये वाइब्रेशन हमें किस कारण से फील हो सकते हैं, ठीक है ना भाई, इनके कारण क्या होते हैं, रीजन क्या होते हैं, कारण क्या है, तो ध्यान रखिएगा बच्चे। एक तो होते हैं नेचुरल कारण, प्राकृतिक कारण हो सकते हैं, और एक मानवीय कारण हो सकते हैं, यानी कि ह्यूमन रीजन, मानवीय कारण। भैया मानव भी भूकंप ला सकता है, बिल्कुल ला सकता है, ठीक है ना। एक तो हो गए आपके मानवीय कारण, मानवीय कारण, और एक होते हैं बच्चे प्राकृतिक कारण, प्राकृतिक कारण। अगर मैं आपसे बात करूं यहां पर छोटी सी एक कि देखो मानवीय कारण कैसे हैं, मतलब जो मानव के द्वारा लाए गए। अब आपने देखा होगा आजकल जैसे परमाणु बम बनते हैं आपके, ठीक है ना। परमाणु बम जब फोड़ा जाता है तो वो इतनी ज्यादा हीट और एनर्जी जनरेट कर देता है कि मतलब कई कई किलोमीटर तक, सौ सौ किलोमीटर दूर तक की पृथ्वी कांप जाती है। तो अगर बम विस्फोट करा जाए, हाइड्रोजन बम फोड़ा जाए, यानी कि कोई विस्फोट किया जाए, बम विस्फोट, बड़ा बम फोड़ा जाए, तो बेटा पृथ्वी की जो क्रस्ट है वो वाइब्रेशन करने लगती है। बात समझ में आ रही है? ये बच्चे एक ह्यूमन रीजन है, मानवीय कारण है। बात समझ में आ रहा है ना? क्रस्ट माने क्या होता है हिंदी में? बेटा भूपर्पटी कहते हैं, भूपर्पटी, ठीक है ना। क्रस्ट का मतलब हिंदी में होता है भूपर्पटी। तो अब देखो यहां ध्यान से समझना है आपको, मानवीय कारण में क्या हो सकता है, जैसे बम विस्फोट, बम विस्फोट, मानव क्या कर दे बेटा, बम विस्फोट कर दे, कोई बम फोड़ दे, परमाणु बम, हाइड्रोजन बम, क्या होगा, पृथ्वी कांप जाएगी। कांपने का मतलब वाइब्रेशन पैदा हो जाएंगे, तो ये भी एक भूकंप का कारण बन सकता है। अगर मैं बात करूं आपसे प्राकृतिक कारण क्या हो सकते हैं, जैसे कि पृथ्वी के अंदर बहुत सारी प्लेटें होती हैं जिन्हें टेक्टोनिक प्लेट्स कहा जाता है, ठीक है ना। तो पृथ्वी के अंदर खाना खाने वाली नहीं बेटा, बड़ी बड़ी प्लेट, जैसे कि आपका एशिया और यूरोप जिस प्लेट पर है उसे यूरेशियन प्लेट कहा जाता है, अफ्रीका अफ्रीकन प्लेट पे है। तो पृथ्वी के अंदर जितने भी महाद्वीप और महासागर हैं वो प्लेटों के ऊपर स्थित हैं, तो उन्हें कहा जाता है टेक्टोनिक प्लेट्स। बात समझ में आ रहा है ना? तो ये बात ध्यान रखनी है थोड़ी सी। तो कहने का मतलब वो बड़ी बड़ी प्लेटें जब एक दूसरे की तरफ मूवमेंट करती हैं, ये एक प्लेट है, इधर एक प्लेट है, ये आपस में टकराई, ठीक है ना भाई, आपस में टकराई, भूकंप आ जाएगा। तो बच्चे प्लेटों के टकराने से भी जो पृथ्वी के अंदर, पृथ्वी के क्रस्ट के अंदर, तो ये तो नेचुरल है, आदमी थोड़ी ना ऐसे धक्का दे रहा है कोई, ठीक है ना। तो प्लेटों के टकराने से, प्लेटों के टकराने से भी आ सकता है। तो ये तो हो गया एक नेचुरल कारण। या फिर आप कह सकते हो एक दूसरा कारण, जैसे कि कभी-कभी ज्वालामुखी विस्फोट होता है। ज्वालामुखी विस्फोट, ज्वालामुखी फट गया, ज्वालामुखी विस्फोट से भी कई बार भूकंप आता है। आपने देखा होगा हिमालय क्षेत्र में कई बार भूकंप आता है, क्योंकि इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराती है। बात समझ में आ रहा है ना? हाँ बिल्कुल बच्चे, बात समझ में आ रहे हैं। तो ये कारण हो सकते हैं भूकंप आने के, ये नेचुरल हैं। मैंने एक बेसिक चीज आपको बता दी है और ये बच्चे मानवीय कारण है। अब देखो बच्चे, भूकंप आता कैसे है, ध्यान से समझना है। देखो अब यहां थोड़ी सी चीजों को समझो। ये पृथ्वी का ऐसे मानो ये जो परत है ये क्रस्ट है। क्रस्ट अभी आपको बताया, क्रस्ट पृथ्वी की बाहर वाली परत है जिसे हम भूपर्पटी भी कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चे? भूपर्पटी, भूपर्पटी भी कहते हैं जिसे, क्रस्ट को भूपर्पटी कहा जाता है। देखो भाई, जहां से भूकंप की तरंग है, भूकंप कहीं अंदर से जनरेट होगा, मान लो यहां कोई स्थान है पृथ्वी के नीचे जहां से भूकंपीय तरंगें पैदा हुई, ओरिजिन हुई, ठीक है ना, बनी। ये भूकंपीय तरंगें बनने के बाद बच्चे चारों दिशाओं में भागने लगती हैं इस तरीके से, ठीक है ना भाई, चारों दिशाओं में जाएंगे। अब देखो जहां सबसे नजदीक जगह होगी वहां सबसे पहले पहुंचेंगी, यहां सबसे पहले पहुंचेंगी, यानी कि ये नजदीक जगह है अगर इसके, तो सबसे पहले यहीं पहुंचेंगी और यहां से फिर ये इधर उधर चलने लगेंगी, धरातल पे चलेंगी। कुछ अलग अलग प्रकार की होती है, मैं बताऊंगा आपको जितना जरूरत होगा। तो देखो जहां से भूकंपीय तरंगों की उत्पत्ति होती है उस बिंदु को भूकंप मूल या फिर उद्गम केंद्र कहा जाता है। फोकस कहते हैं अंग्रेजी में। एग्जाम में पूछेगा आपसे फोकस क्या है। फोकस, फोकस को हम क्या बोलते हैं बच्चे? भूकंप मूल भी कहते हैं, भूकंप मूल भी कहते हैं, या फिर इसके दूसरा नाम एक और होता है, इसे उद्गम बिंदु भी कहते हैं, उद्गम केंद्र भी कहते हैं। उद्गम केंद्र का मतलब जहां से सिस्मिक वेव या अर्थक्वेक वेव का जनरेशन होता है, भूकंप केंद्र भी कहते हैं, उद्गम केंद्र, ठीक है ना, उद्गम केंद्र। तो उद्गम केंद्र कौन सा स्थान है जहां से भूकंपीय तरंगों की, ठीक है ना, उत्पत्ति होती है, जहां से सिस्मिक वेव और ओरिजिनेट होती है, जहां से भूकंपीय तरंगों की, भूकंपीय तरंगों की, जहां से भूकंपीय तरंगों की उत्पत्ति होती है, उत्पत्ति होती है, यानी कि जहां से सिस्मिक वेव ओरिजिनेट होती हैं उस पॉइंट को क्या बोला जाता है? भूकंप मूल। और जिस स्थान पर जहां भूकंप की जो तरंगे हैं, सिस्मिक वेव हैं, सबसे पहले जहां सरफेस पर फील की जाती हैं उसे बच्चे क्या कहा जाता है? उसे उसे कहा जाता है बच्चे आपका एपिसेंटर। क्या बोलते हैं बच्चे इसे? एपिसेंटर। एपिसेंटर, एपिसेंटर को बोलते हैं बच्चे अधिकेंद्र। अधिकेंद्र क्या है? अधिकेंद्र क्या है? धरातल का, सरफेस का वह स्थान जहां पर सबसे पहले भूकंपीय तरंगों को महसूस किया जाता है। ठीक है ना भाई? बेटा ये प्लेट है ना, देखो भाई मेरी बात समझो, कोई भी चीज है वो ऐसे फ्लोटिंग है, फ्लोटिंग अलग अलग है, तो ये प्लेटें आपस में एक दूसरे की तरफ मूवमेंट करती रहती हैं। मैंने आपको एक चीज बताया था जिसे कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी कहते हैं, ठीक है ना। जब मैंने आपको भारत के बारे में बताया कि भारत पहले कभी गोंडवाना लैंड का हिस्सा था, ऑस्ट्रेलियन प्लेट से टूटा, तो ये ये जो प्लेट हैं ये एक दूसरे की तरफ मूवमेंट करती रहती हैं, हिलती डुलती रहती हैं, ठीक है ना भाई। जैसे कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी कहते हैं, तो कॉन्टिनेंट जब एक दूसरे से टकराएंगे, बड़ी बड़ी जगह है, जब टकराएंगे आपस में तो बेटा बड़ी जगह टकराएगी। अब ये कोई थोड़ी ना कि खाने की प्लेटें टकरा रही हैं, कोई दिक्कत नहीं है, खाने की प्लेट भी थोड़ी बहुत आवाज कर देती है। एक बार सभी बच्चे क्लास लाइक कर देंगे। तो जहां धरातल पर, सरफेस पर सबसे पहले भूकंपीय तरंगों को महसूस किया जाता है, सिस्मिक वेव को फील किया जाता है, उसे हम एपिसेंटर कहते हैं। तो अधिकेंद्र क्या है? धरातल, पृथ्वी के धरातल पर, यानी कि सरफेस पर, पृथ्वी के धरातल पर, पृथ्वी के धरातल पर, पृथ्वी के धरातल पर जहां सर्वप्रथम सर्वप्रथम भूकंप तरंगों को भूकंप तरंगों को महसूस किया जाता है, महसूस किया जाता है, तो उस स्थान को क्या कहते हैं बच्चे? ये क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं एग्जाम में सीधे सीधे से। एपिसेंटर क्या है? अधिकेंद्र, जहां पर सबसे पहले भूकंपीय तरंगें पहुंचती हैं या जहां पर सबसे पहले हम पृथ्वी की सरफेस पर इन तरंगों को फील करते हैं। तरंगें जनरेट तो कहीं अंदर से हुई हैं, और जहां से ये तरंगें जनरेट होती हैं, जहां से भूकंपीय तरंगें सिस्मिक वेव जनरेट होती हैं, उद्गम होता है उनका, ओरिजिन होता है, उसे भूकंप मूल यानी कि फोकस कहते हैं। ठीक है ना भाई? चलो बहुत अच्छे।
देखो भाई मेरी कोशिश है सूरज जितनी भी जल्दी हो पाएगा मैं आपका सिलेबस कंप्लीट कराने की पूरी कोशिश करूंगा, लेकिन एग्जाम से पहले तक जब भी पॉसिबल है। देखो लास्ट में एक मैराथन क्लास रख लेंगे जिसमें हम क्वेश्चंस डिस्कस कर लें सीजीएल के लिए, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, लेकिन जितना भी तब तक सिलेबस हो पाए पूरा मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को तो जरूर कराने की कोशिश करूंगा, ठीक है ना। तो भाई यहां तक बात समझ में आ गई होगी। अगर मैं बात करूं भारत में दो बड़े भूकंप कब देखने को मिले, तो एक तो बच्चे ध्यान रखिएगा 2001 में, ठीक है ना, 26 जनवरी 2001 में गुजरात के भुज में भूकंप आया था। गुजरात के, गुजरात के भुज में, भुज एक स्थान है गुजरात का, ठीक है ना, गुजरात के भुज में, ठीक है ना भाई। और बच्चे अगर मैं बात करूं आठ अक्टूबर, आठ अक्टूबर 2005 में, वैसे तो आते ही रहते हैं छोटे मोटे, बड़े भूकंप हैं, उत्तरी कश्मीर में भूकंप आया था, उत्तरी कश्मीर में, उत्तरी कश्मीर के भी उरी क्षेत्र में, उरी का नाम तो आपने सुना होगा, उरी सर्जिकल स्ट्राइक, ठीक है ना, तो उरी वाला सेक्टर जो है यहां भूकंप का सामना किया है, ठीक है ना। अब देखो एक कह रहे हैं पार्ले सक्सेना लोग दूसरों से बात करते हैं, बेटा जब बात कर रहे हैं करने दो, तुम्हें पढ़ना है पढ़िएगा तुम भी, नहीं तो तुम्हारी भी इच्छा हो बात करने की तो कर सकते हो, बात करने में कोई दिक्कत थोड़ी ना है। स्टडी ऑफ अर्थक्वेक, भूकंप का अध्ययन क्या कहलाता है? भूकंप का अध्ययन, भूकंप का अध्ययन क्या कहलाता है? तो देखो जो इंपॉर्टेंट चीज होंगी मैं वो डिस्कस करूंगा। अध्ययन, तो भैया भूकंप के अध्ययन को बोलते हैं सिस्मोलॉजी। सिस्मोलॉजी, सिस्मोलॉजी क्या है बच्चे? भूकंप के बारे में स्टडी करना। अब देखो भूकंप को मापने के लिए जिस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल किया जाता है, भूकंप मापी यंत्र, भूकंप को मापने वाला यंत्र कौन सा है? भूकंप मापने का यंत्र, जिस यंत्र के द्वारा हम अर्थक्वेक को मेजर करते हैं, कई बार एग्जाम में पूछता है, उसको बोलते हैं बच्चे सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ वो इंस्ट्रूमेंट है जिसके द्वारा हम भूकंप का मापन करते हैं, मेजरमेंट करते हैं, ठीक है ना भाई, सिस्मोग्राफ। अब देखो भाई इस जो ये जो यंत्र होता है ना सिस्मोग्राफ, इसमें स्केल का इस्तेमाल किया जाता है, पैमाने, और वो अलग-अलग प्र-, प्र-, प्रकार के पैमाने हमारे एग्जाम में पूछा जाता है रिएक्टर स्केल के बारे में। तो भूकंप के मापने के स्केल कौन-कौन से हैं, पैमाने कौन से हैं, ठीक है ना, भूकंप मापने के, मापने के पैमाने, पैमाने बोले तो बच्चे स्केल, स्केल कौन से स्केल यूज किए जाते हैं? अगर मैं बात करूं बच्चे जो सबसे इंपॉर्टेंट है, हालांकि दो हैं, मार्कोनी और रॉस फेरल। तो एक तो आपका पहला रिएक्टर स्केल जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, रिएक्टर स्केल, ठीक है ना, रिएक्टर स्केल, रिएक्टर पैमाना बोलते हैं इसे, रिएक्टर पैमाना, रिएक्टर पैमाना, रिएक्टर पैमाना सबसे ज्यादा भूकंप को मेजर करने के लिए प्रयोग किया जाता है। और रिएक्टर स्केल में जो डिजिट्स होती हैं, संख्या, वो एक से दस तक होती हैं। इससे क्वेश्चन पूछ लेता है कई बार, इसमें एक से दस तक अंक होते हैं, डिजिट होती हैं, अंक होते हैं, ठीक है ना भाई। कितने अंक होते हैं? एक से लेके दस तक अंक होते हैं, वन टू टेन। और जैसे ही एक अंक बढ़ता है, मैंने कहा कहीं चार रिएक्टर स्केल तीव्रता का भूकंप आया है और दूसरी जगह पे पांच का आया है, तो इसका मतलब जब दूसरी जगह आया है वहां भूकंप की तरंगों की तीव्रता आठ गुना ज्यादा है। हाँ बच्चे, मार्केली स्केल है, अभी बताऊंगा उसके बारे में भी थोड़ा सा। तो अगर यहां स्केल पर एक अंक बढ़ता है, एक अंक, एक नंबर इंक्रीज करता है, इसका मतलब आठ गुना ज्यादा तीव्र भूकंप आया है। पैमाने पर यानी कि स्केल पर, स्केल पर एक अंक बढ़ने का अर्थ, बढ़ने का अर्थ, बढ़ने का मतलब क्या है? आठ गुना तीव्रता का भूकंप, आठ गुना तीव्रता का भूकंप आया है, ठीक है ना भाई। तो ये बात थोड़ी सी आप अपनी नजर में रखिएगा। इसके बाद रिएक्टर स्केल से अलग एक रॉस फेरल स्केल का भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन पूछ ले आपसे तो ही बताना है, वो पूछे नहीं जाते हैं, रिएक्टर स्केल ही पूछा जाता है आपसे एग्जाम में। तो एक है बच्चे आपका दूसरा रॉस फेरल, नाम ध्यान रखना है, Ross Ferrel scale, Ross Ferrel पैमाना, रॉस फेरल स्केल। और तीसरा है बच्चे आपका Mercalli, Mercalli scale, Mercalli, Mercalli scale, Mercalli पैमाने का इस्तेमाल होता है। तो ये तीन पैमाने इस्तेमाल किए जाते हैं भूकंप को मापने के लिए, ठीक है ना भाई। बहुत अच्छे।
रॉस फेरल पैमाना, बिल्कुल प्रीति। एक हो गया आपका मार्केली स्केल और एक हो गया आपका रिएक्टर स्केल। रिएक्टर स्केल ही इनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन कई बार आपसे यह पूछ सकता है कि कौन सा पैमाना भूकंप को मापने के लिए प्रयोग में नहीं लाया जाता है, और आपको ऑप्शन दे दे रिएक्टर स्केल, रॉस फेरल और मार्केली, तब आपका आंसर क्या होगा? जो आपका तीसरा मतलब चौथा अलग होगा। बात क्लियर है? बहुत अच्छे, गजब। तो यहां तक चीजें समझ में आ गई होंगी। अब आगे थोड़ी सी बात कर लेते हैं भूकंप के जोन, अर्थक्वेक जोन, भूकंप के क्षेत्र, इन्हें बच्चे हम जोन भी कहते हैं, जोन। हमने ना बच्चे अलग-अलग क्षेत्रों को अलग-अलग जोन में रखा है। भूकंप के वर्तमान में कितने जोन हैं ऐसा पूछ ले आपसे, तो चार जोन हैं, चार जोन हैं। भारत को हमने भूकंप के चार क्षेत्रों में बांटा है बेटा, पांच नहीं है, जोन वन को खत्म कर दिया है अब सरकार ने, अब केवल चार जोन है भूकंप के, आप गड़बड़ कर दोगे ऐसे तो, ठीक है ना। एक है आपका जोन फाइव, एक है जोन फोर, एक है जोन आपका थर्ड और एक है जोन आपका सेकंड। जो जोन फर्स्ट हुआ करता था उसे समाप्त कर दिया है। ये ऐसा क्षेत्र था जहां भूकंप आते ही नहीं है, ठीक है ना। तो अभी प्रेजेंट में कितने जोन हैं, तो ध्यान रखिएगा बच्चे, प्रेजेंट में आपके चार जोन हैं। देखो भाई, सबसे ज्यादा सेंसिटिव एरिया जो होते हैं, सर्वाधिक तीव्रता के भूकंप जो आते हैं, उन्हें जोन फाइव में रखा जाता है। तो सर्वाधिक तीव्रता वाले, सर्वाधिक भूकंप तीव्रता वाले क्षेत्रों को जोन फाइव के अंदर शामिल किया जाता है। उससे कम तीव्रता का होगा तो बच्चे जोन फोर में आएगा, उससे कम का होगा जोन थर्ड में, और बेटा जोन सेकंड में जहां नाम मात्र को कभी हल्के फुल्के झटके महसूस हो जाते हैं ऐसी जगह, जैसे कि दक्षिण भारत का आपका, दक्षिण भारत के राज्य हैं, वहां भूकंप बहुत कम आते हैं, ठीक है ना। तो सर्वाधिक तीव्रता वाले, सर्वाधिक भूकंप भूकंप क्षेत्र, ठीक है ना, जहां सबसे ज्यादा तीव्रता के भूकंप आते हैं, सर्वाधिक तीव्रता वाले भूकंप क्षेत्र। बात क्लियर है?
महादेव लाल गुप्ता कह रहे हैं लव यू प्रीति, बहुत बढ़िया बेटा। प्रेम के इजहार के लिए और कोई जगह नहीं मिली इन्हें। ये ऐसे होते हैं बच्चे कि जहां भी देखा ना इन्होंने कि लड़की के नाम का, लड़की का नाम लिखा होना चाहिए बस। और ऐसे गुप्ता जी ना, ये माधव लाल गुप्ता, बेटा तेरा नाम ही इतना लाल पीला है। प्रीति बेटा कुछ फेंक के मारे इसके जो खोपड़ी में, ठीक है ना, कुछ ना मिले ना, ये अमरूद दे रहा हूं मैं तुझे, अमरूद गुड़िया इसकी ऐसा ऐसा मार टांट में इसकी मैं, हैं कतई प्रेम में, मतलब कतई प्रेम बच्चे, मतलब समझ जाओ, उबड़ रहा है प्रेम, मान नहीं रहा छोरा, ठीक है ना। इसके अंदर बच्चे कौन कौन से क्षेत्र शामिल हैं, कई बार पूछ लेता है कि कौन सा क्षेत्र भूकंप के जोन फाइव के अंतर्गत आता है, तो फाइव वाले ही पूछे जाते हैं, बाकी इनमें से नहीं पूछता है, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, जैसे कि मैं बात करूं आपसे पहाड़ी क्षेत्र हैं, जैसे कि जम्मू कश्मीर है आपका, जम्मू कश्मीर हो गया आपका, हिमाचल प्रदेश एचपी, उत्तराखंड का एरिया बच्चे आपका उत्तराखंड। मैं बात करूं बच्चे गुजरात का भुज वाला, गुजरात का पूरा कच्छ वाला क्षेत्र गुजरात हो गया आपका, ठीक है ना, गुजरात। और मैं बात करूं बच्चे इसी में नॉर्थ ईस्ट, उत्तर पूर्वी भारत, उत्तर पूर्वी भारत, उत्तर पूर्वी भारत जहां तगड़े भूकंप आते हैं या भूकंप की संभावना जहां पर ज्यादा होती है। साथ के साथ अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। और बच्चे अगर मैं बात करूं यहां आपसे तो और कौन सा आ जाता है, तो और आ जाता है आपका इससे अलग अंडमान निकोबार हो गया, यही है बच्चे। अगर देखो मैं बात करूं जैसे कि यूपी का पश्चिमी यूपी है, दिल्ली है, बाकी हिमाचल प्रदेश वगैरह के भी कुछ एरिया जोन फोर में है जो कम सेंसिटिव है। तो दिल्ली किस में आता है अपना, अपना दिल्ली जोन फोर के अंदर है। वेस्टर्न यूपी, पश्चिमी यूपी जो दिल्ली से लगा हुआ है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश ही जोन फाइव में आते हैं आपके, ठीक है ना भाई। तो यहां कम सेंसिटिव है। चलो बहुत बढ़िया, यहां तक बात क्लियर हो गई है। अब आपस में बातचीत मत करो, नहीं तो सच में कुटाई हो जाएगी। हाँ बात क्लियर है। तो ये थोड़ा सा ही समझना है, या जितना मैंने आपको बता दिया। क्वेश्चन पूछेगा तो जोन फाइव से पूछ लेगा, भूकंप के कितने जोन हैं, ज्यादा तीव्रता के भूकंप किस जोन में रखे जाते हैं, जोन फाइव में, तो जहां पर ज्यादा तीव्रता होती है। आगे बात करूं मैं बच्चे आपसे भूकंपीय तरंगें, सिस्मिक वेव या अर्थक्वेक वेव जिन्हें बोल देते हैं, भूकंपीय तरंगें, ठीक है ना भाई। तो आगे लिखोगे भूकंप तरंगें, भूकंप तरंगें, सिस्मिक वेव। देखो बच्चे ध्यान से समझना है। देखो भूकंप की तरंगें जब निकलती हैं तो तीन प्रकार की होती हैं, यहां समझो, ये भूकंप की तरंगें जा रही हैं।
ये अलग अलग कलर में बनाए दे रहे हैं तो समझ में थोड़ा सा अच्छा आएगा। ठीक है, यहाँ थोड़ी सी बड़ी बनाए दे रहे हैं और और लास्ट वाली येलो ही रहने दो। सबसे पहले बात करें भूकंप की, जो सबसे पहली तरंग है फर्स्ट, उन्हें कहा जाता है बच्चे आपका पी वेव। पी वेव, इन्हें प्राइमरी वेव भी कहते हैं, प्राइमरी वेव, प्राइमरी वेव कहते हैं, प्राथमिक तरंग है। ठीक है ना भाई, इन्हें क्या बोलते हैं बच्चे? प्राथमिक तरंगें कहते हैं, प्राथमिक तरंगें, प्राथमिक तरंगें। अगर मैं बात करूं तो प्राथमिक तरंगें जो होती हैं सभी मीडियम्स में चल सकती हैं। तीन तरीके की तरंगें निकलती हैं, भूकंपीय तरंगें तीन प्रकार की होती हैं, सभी माध्यम में, ठोस, द्रव, गैस और सभी में, सभी माध्यम में, सभी माध्यम में चल सकती हैं, सभी माध्यम में चल सकती हैं, सभी मीडियम में चल सकती हैं। ठीक है ना। इनकी प्रवृत्ति कैसी होती है? इनकी प्रवृत्ति होती है लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल यानी कि अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य प्रकृति की होती है, अनुदैर्ध्य। ठीक है ना भाई, प्राइमरी वेव, प्राथमिक वेव, बात क्लियर है। आगे बात करूं जो दूसरी वाली वेव होती है बच्चे, उन्हें कहते हैं आप सेकंड नंबर पे सेकेंडरी वेव, सेकंड वाली सेकेंडरी वेव। जो पी वेव होती है इनकी जो गति होती है वो लगभग सात से आठ किलोमीटर प्रति घंटा होती है। ठीक है ना भाई, सात से आठ किलोमीटर प्रति घंटा, सॉरी किलोमीटर पर सेकंड होगा, सेकंड करना, किलोमीटर प्रति सेकंड। सबसे तेज गति से चलती हैं, सबसे तेज गति से चलती हैं, सबसे तेज गति से चलती हैं। एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा कौन सी तरंगें सबसे तीव्र गति से चलती हैं, तो बेटा प्राइमरी वेव चलती है, प्राथमिक तरंगें चलती हैं, सात से आठ किलोमीटर प्रति घंटा। फिर इसके बाद जो सेकंड नंबर पे आती हैं वो होती हैं आपकी सेकेंडरी वेव, द्वितीयक तरंगें, सेकेंडरी वेव, द्वितीयक तरंगें। जो आपकी द्वितीयक तरंगें होती हैं उन्हें एस वेव के नाम से भी जानते हैं। एस वेव, एस वेव का मतलब क्या होगा? सेकेंडरी वेव, द्वितीयक तरंगें, द्वितीयक तरंगें। ये द्वितीयक तरंगें हैं बेटा आपकी, सेकेंडरी वेव हैं। जो सेकेंडरी वेव है इनकी जो स्पीड होती है वो होती है लगभग चार किलोमीटर पर सेकंड। दूसरी सर्वाधिक तीव्रता से, यानी कि दूसरा नंबर पे सबसे ज्यादा गति इन्हीं की होती है, दूसरी सर्वाधिक तेज तरंगें हैं, दूसरे स्थान पर गति, ठीक है ना, दूसरे नंबर पे इनकी स्पीड सबसे ज्यादा तेज होती है, इनकी गति सबसे ज्यादा तेज होती है, ठीक है ना भाई। और ये केवल किसमें चल सकती हैं बच्चे? ये केवल ठोस में चल सकती हैं, सॉलिड फॉर्म में ही चलती हैं, ठोस में, ठोस में, केवल ठोस में, केवल ठोस में ही, केवल सॉलिड में ही ट्रेवल कर सकती हैं, केवल ठोस में चल सकती हैं। तो ध्यान रखिएगा इनके बारे में। सेकेंडरी वेव केवल सॉलिड में चलती हैं, लिक्विड में और या फिर गैस में नहीं चलेंगी। प्राइमरी वेव सभी मीडियम्स में चलती हैं, इसीलिए इन्हें लॉन्गिट्यूडनल वेव भी कहते हैं। जैसे कि आपको पता है कि साउंड जो होते हैं, साउंड समझते हो ना आप, ध्वनि तरंग जो होती हैं, ध्वनि तरंगें भी कैसी हैं? ध्वनि तरंगें भी आपकी बच्चे लॉन्गिट्यूडनल होती हैं, क्योंकि इन्हें भी चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, ठीक है ना भाई। अनुनागर गुड़िया हो जाएगा, जल्दी हो जाएगा। मैं लगभग कोशिश करूंगा कि टाइप करवा के जो माउंटेन्स है ना, वर्ल्ड के माउंटेन्स, लेक्स, ये सारी चीजें मैं आपको टाइप करा के करा दूं, ठीक है ना। तो जल्दी निपट जाएगा, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये एक दो टॉपिक हैं जो इन्हें निपटा लो बस, ठीक है ना। उसके बाद में दो तीन दिन में ऐसे निपटाने की कोशिश करूंगा आगे, ठीक है ना। तो एस वेव हो गया, सेकेंडरी वेव, और तीसरे नंबर पे आता है बच्चे आपका एल वेव, जिन्हें लव वेव भी कहते हैं, ठीक है ना भाई। तो एल वेव को हम सरफेस वेव के नाम से भी जानते हैं। ये जो तीसरी वाली है इनका नाम है एल वेव। एल वेव को हम बच्चे आपका लव वेव भी कहते हैं, लव वेव, लव वेव, ठीक है ना भाई, प्यार वाली तरंग है। लेकिन नाम प्यार वाला है बेटा, ये होती सबसे ज्यादा विनाशकारी है। आपको पता है ना, जीवन में जब आदमी को धोखा मिल जाता है और उस आदमी से आप एक बार पूछो कि भैया क्या किया था, यूं कि प्यार किया था जी, प्यार, ठीक है ना। और प्यार आदमी का सबसे ज्यादा विनाश करता है। तो ये प्रेम वाली जो तरंगे हैं, लव वेव जो हैं बच्चे, ये सबसे ज्यादा विनाशकारी होती हैं, ठीक है ना भाई। तो यहां बात समझनी है आपको, अगर मैं बात करूं केवल ये धरातल पर चलती हैं, इसलिए इन्हें लव वेव को बच्चे धरातलीय तरंगे यानी कि सरफेस वेव के नाम से भी जानते हैं, धरातलीय तरंगें भी कहते हैं, धरातलीय तरंगें, यानी कि इन्हें बच्चे हम सरफेस वेव, सरफेस वेव के नाम से भी जानते हैं। बात समझ में आ रही है ना? धरातलीय तरंगे भी कहते हैं सरफेस वेव, क्योंकि बच्चे सरफेस पर चलती हैं, ठीक है ना भाई। और इनकी जो गति होती है, स्पीड होती है, इनकी जो स्पीड होती है वो डेढ़ से तीन किलोमीटर पर सेकंड होती है, यानी कि इनकी गति सबसे कम है, सबसे कम गति से चलती हैं, सबसे कम गति से चलती हैं, सबसे कम गति इन्हीं की पास है, यानी कि लव वेव के पास, ठीक है ना। साथ के साथ केवल ये कहां चलती हैं? केवल सरफेस पर चलती हैं, केवल सरफेस पर चलती हैं। तो केवल ये कहां चल सकती हैं बच्चे? केवल सरफेस पे चलेंगी और कहीं नहीं चलेंगी, ठीक है ना। और ध्यान रखना है लव वेव के बारे में खास बात क्या है, ये सर्वाधिक विनाशकारी हैं, ये सर्वाधिक, ये सर्वाधिक विनाशकारी हैं। आपने सुना होगा विनाशकारी विपरीत बुद्धि, ठीक है ना, विनाश काले विपरीत बुद्धि। तो भैया जब विनाश का समय आता है तो आदमी प्रेम करता है, और प्रेम में हमेशा क्या होता है? विनाश होता है। सबसे ज्यादा विनाशकारी तरंगे हैं। तो एग्जाम में पूछेगा सबसे ज्यादा क्षति कौन सी भूकंपीय तरंगें पहुंचाती हैं, तो आंसर आएगा लव वेव, ठीक है ना भाई। इनकी स्पीड सबसे कम होती है, केवल सरफेस पे चलती हैं, अत्यधिक विनाशकारी हैं, सबसे ज्यादा विनाश यही करते हैं, ठीक है ना। बिल्कुल विनाश काले विपरीत बुद्धि, लव वेव, चीजों को आप बहुत प्यार से ऑब्जर्व कर लेते हो। चलो बहुत बढ़िया। तो इतनी चीजें हमें यहां जाननी थी। मैंने आपको तीन प्रकार की तरंगें बताई हैं। ये केवल बच्चे किस में चलेंगी? सॉलिड में, वो केवल सरफेस पे गति करती हैं, ठीक है ना। ये सभी माध्यम में चल लेती हैं, ठोस द्रव सब में चल जाएंगी भैया, ठीक है ना। ये दोनों मीडियम में चल रही हैं, सॉलिड में और आपका आ, बाकी सभी चीजों में भी, ठीक है ना। तो यहां बात समझ में आ गई। अब देखो मैं अगर बात करूं कि भूकंप भूकंपीय तरंगों से जो हमें एनर्जी प्राप्त होती है, कौन सी ऊर्जा जनरेट करती हैं भूकंपीय तरंगें, तो ध्यान रखना है, अगला पॉइंट लिखना है। कुछ पॉइंट मैं यहां नोट कराता हूं, नोट नोट करने हैं कुछ फैक्ट आपको। पहला फैक्ट है कि भूकंपीय तरंगों, भूकंप तरंगों के आने से पहले, भूकंप तरंगों के आने से पहले, आने से पहले वायुमंडल में यानी कि एटमॉस्फेयर में, वायुमंडल में रेडॉन गैस की, रेडॉन गैस की अधिकता बढ़ जाती है, अधिकता बढ़ जाती है। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, आपसे पूछेगा कि जब भूकंप तरंगें पृथ्वी की सतह पर पहुंचती हैं तो उनके आने से पहले वायुमंडल में किस गैस की मात्रा बढ़ जाएगी, ठीक है ना भाई। तो ये बच्चे होती है आपकी क्या, यानी कि रेडॉन गैस, यानी कि रेडॉन गैस का लेवल एटमॉस्फेयर में बढ़ जाएगा, ठीक है ना भाई। और ध्यान रखना है, कुत्ता बिल्ली को पहले ही आइडिया हो जाता है भूकंप आने का। कारण क्या है कि ये वायुमंडल में बढ़ने वाली रेडॉन गैसों को फील कर पाते हैं, महसूस। तो आपने सुना होगा कि कुत्ता, कुत्ता बिल्ली जानवर जो होते हैं, कुत्ता बिल्ली, कुत्ता बिल्ली या कह सकते हो कुछ अन्य जानवर जो होते हैं, अन्य जानवरों को, अन्य जानवरों को भूकंप का, भूकंप का पहले ही आभास हो जाता है, पहले ही आभास हो जाता है, यानी कि पहले से ही पता चल जाता है, आभास हो जाता है, यानी कि ये पहले ही फील कर लेते हैं भाई कि भूकंप आने वाला है, ठीक है ना बेटा। ये जो बचे हुए हैं ना, जैसे कि ब्लैक होल वगैरह, मुझे अगर समय मिलेगा तो मैं क्लास ले लूंगा इस पे, थोड़ा शांति रखिएगा, मैं बता दूंगा। तो अब आपसे एग्जाम में पूछेगा कि भूकंप आने से पहले कौन सी लाइट या कौन सी गैस की मात्रा बढ़ जाती है, तो आपका आंसर क्या आएगा? आपका आंसर आएगा वायुमंडल में रेडॉन गैस की अधिकता हो जाती है, रेडॉन गैस बढ़ जाता है, ठीक है ना। और जिन्हें फील कर लेते हैं कुत्ता बिल्ली। तो कुछ जानवर भूकंप को आने से पहले एक अजीब सी, यानी कि बच्चे बौखलाहट सी शो करते हैं, अजीब सी बौखलाहट सी मचाते हैं। वो क्या है अजीब सी बौखलाहट? तो बच्चे ये इन गैसों को फील कर लेते हैं, ठीक है ना भाई, इन्हें पता चल जाता है, ठीक है ना बच्चे, बात समझ में आ रहा है ना? बहुत बढ़िया। आगे बात करूं मैं आपसे कि भूकंप से जो तरंगें उत्पन्न होती हैं वो कौन सी, मतलब कौन सी ऊर्जा होती है भूकंपीय तरंगों में, भूकंपीय तरंगों में, भूकंपीय तरंगों में कौन सी ऊर्जा होती है, कौन सी ऊर्जा होती है? तो आप बताओगे प्रत्यास्थ, प्रत्यास्थ ऊर्जा होती है। इसे बोलते हैं बच्चे इलास्टिक एनर्जी, इलास्टिक एनर्जी, तो भूकंप की तरंगों में कौन सी ऊर्जा होती है बच्चे? इलास्टिक एनर्जी होती है, यानी कि जिसे हम प्रत्यास्थ ऊर्जा कहते हैं, एग्जाम में पूछ लेता है इलास्टिक एनर्जी। मुझे भी पता चल जाता है कि भूकंप है। हाँ बेटा बहुत बढ़िया, मुझे लग रहा है तुम किसी जानवर की प्रजाति से बिलोंग करते हो और जितने भी जानवर हैं हमारे सभी को जानकारी बेटा पहले ही चल जाती है, ठीक है ना भाई, बहुत गजब। तो बच्चे जितने भी जानवर हैं उन्हें पहले ही प्रत्यास्थ ऊर्जा इलास्टिक एनर्जी इसके अंदर होती है। आज थोड़ा मेरी हेल्थ भी ठीक नहीं है और ये टॉपिक भी यहीं ख़त्म हो जाता है, तो आज की क्लास हम थोड़ा सा कम ही रखेंगे, ठीक है ना, यहीं तक रखेंगे। मतलब अगर किसी का कोई क्वेश्चन हो, चलो बेटा, जब भूकंपीय तरंगें आती हैं तो सबसे पहले रेडॉन गैस ही निकलती है, इसलिए रेडॉन गैस की वेटेज बढ़ जाती है और रेडॉन गैस को ये कुत्ता बिल्ली फील कर लेते हैं, ठीक है ना, तो इसलिए रेडॉन गैस ज़्यादा बढ़ता है। चलो भाई बहुत अच्छे, कल की क्लास में मिलेंगे और ये टॉपिक इतना ही हमें समझना है अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एपी सेंटर क्या होता है, फोकस क्या होता है, भूकंप के कितने जोन हैं, कैसे किससे मापा जाता है सिस्मोग्राफ से, कितने स्केल का प्रयोग किया जाता है, तीन, मार्केली, रासफोरस आपका और हो गया आपका तीसरा हो गया रिएक्टर स्केल। रिएक्टर स्केल में कितनी डिजिट होती हैं, दस तक होती हैं। रिएक्टर नाम के एक साइंटिस्ट ने इसे खोजा था, इसलिए रिएक्टर स्केल नाम पड़ा उन्हीं के नाम पर, ठीक है ना। तो यहाँ सारी चीज़ें ठीक हैं। ठीक है बच्चे, मिलेंगे कल की क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। आज की क्लास यहीं तक रहेगी। सभी प्यारे दोस्तों को नमस्कार, जय हिंद, bye bye, love you, take care. ठीक है ना, कल की क्लास में मिलेंगे बच्चे।